अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज के vlog में मैं बना रही हूँ कुछ नई रेसिपी की ट्राई और निज़ार का आ चुका है ड्रेस। तो चलिए vlog को यहाँ से स्टार्ट करती हूँ। तो ये है समर का हम लोगों का लंच। तो समर में मैक्सिमम लोग तो ज़्यादा मतलब कि मसाला वगैरह वाला खाना कम खाते हैं, तो उसमें मैं भी हूँ। तो मैं आप लोगों को ये दिखा रही हूँ कि मेरा कल का ये है, कल लंच का। तो मैं बनाई थी परवल लेकर जो आई थी, जिसे पटल हम लोग कहते हैं, तो उसका आलू के साथ मैं फ्राई की और उसके साथ मैं चिकन को फ्राई की। तो चिकन देख रहे हैं दो लेग पीस है और बाकी सब हड्डी वाला है। तो जो हड्डी वाला है ना वो मैं खाऊंगी, क्योंकि मुझे मतलब बोनलेस बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो मुझे हड्डी के साथ ही पसंद है। और ये मेरा और मेरे Husband का खाना है, क्योंकि निशाज है स्कूल में और निज़ार खाना खा चुका है। और निज़ार नई नई पेंट लेकर जो आया है और बेडशीट पे क्या किया, वो ड्राइंग कर रहा था और वो ड्राइंग करते हुए भूल गया, वह इस तरह से इसको खुला हुआ छोड़ दिया। इसका पूरा पेंट ना बेडशीट एब्जॉर्ब ही कर लिया और इस तरह का बुरा लग रहा, दाग लग गया इतना। और ये दाग जाएगा नहीं क्योंकि ये मार्कर ही परमानेंट मार्कर है। फिर मैं सोची कि चलो इसको वॉश करके क्या फ़ायदा। तो निज़ार का काफ़ी दिन से हम लोग रमज़ान से स्कूल का ड्रेस तो चेंज हो चुकी थी, तो निशाज का तो उस टाइम मिल गया था, निज़ार का नहीं मिला था। तो काफ़ी टाइम से हम तीन पिछले वीक ही Husband तीन दिन गए हैं नो, कभी मतलब फीस भरने के लिए, तो कभी स्कूल का ये बुक वो बुक ये मसला, और कभी ड्रेस के लिए। तो इसलिए फिर एक दिन तो पूरा Husband गुस्सा ही हो गए कि आप लोग पेरेंट्स को तो परेशान करते हैं ना, अगर आपके पास नहीं साइज़ नहीं है या बुक नहीं है तो आप इन्फॉर्म करो। पेरेंट्स तो आ जाते हैं, ऊपर से ड्यूटी पर होते हैं, फिर थके लोग होते आते हैं, और ऊपर से आप लोग फिर कह देते हो नहीं अगर है भी तो इधर लाइन लगो उधर लाइन लगो। तो फिर वो लोग बोले कि चलो कोई बात नहीं, अभी नेक्स्ट टाइम जब आएगा ना ड्रेस तो हम लोग खुद आपको इन्फॉर्म करेंगे। तो फिर उन लोगों ने अपनी गलती एक्सेप्ट की। तो जब ड्रेस आ गया तो फिर मैसेज आ गई थी, तो फिर कल Husband लेकर आए हैं। तो निज़ार का फाइनली अब आया है ड्रेस। और और ड्रेस देखें इतना महंगा मतलब देते हैं इतना, बस ये दो ड्रेस ना सिर्फ पैंट और शर्ट है वन हंड्रेड फाइव हंड्रेड मतलब कि एक सौ पाँच दरहम का। तो ड्रेस का तो मैं बस उसको ट्राई भी नहीं की और रख दी, चली गई मैं वॉकिंग करने के लिए। वॉकिंग करते आते हुए फिर मैं लेकर आई उधर से फ्रूट्स, dry fruits और कुछ फ्रूट, क्योंकि Husband आज ड्यूटी करके आए तो कह रहे हैं मेरा तबीयत ख़राब हो गया था, बिल्कुल भी एनर्जी नहीं था बॉडी में इतना। हालांकि मैं उनको नाश्ता दी थी, फिर भी नाश्ता करने के बाद उनकी ड्यूटी लेट हो गई और वो पाँच बजे आए हैं और इतना गर्मी की वजह से बोल रहे बिल्कुल भी मुझे अच्छा नहीं लगने लगा। फिर फिर अपना ऑफिस में फ़ोन किए, फिर बात वगैरह हुआ तो फिर भी लेट हो गया आते हुए, इतना ट्रैफिक भी होता है शाम के टाइम में। फिर मैं सोची कि उनके लिए मैं कुछ स्पेशल अब बना करके दूंगी, क्योंकि गर्मी के टाइम है और फील्ड में काम है, ऐसा नहीं कि ऑफिस में बैठ कर काम है। तो फिर इसलिए लेकर आई कि नहीं कल से मैं फ्रूट का फ्रूट कट करके दूंगी, फ्रूट का तो जूस नहीं बना के दूंगी क्योंकि इतना फिर सुबह सुबह मेरे पास टाइम नहीं है और वो पियेंगे भी नहीं, मुझे पता है। तो इसलिए मैं सोची कि चलो।
फ्रूट को ना सारा फ्रूट को कट कर देती हूँ। ये ओट्स वगैरह मैं लेकर आई हूँ और दो तीन चार जो भी फ्रूट dry fruit नहीं थे, तो ये निज़ार लेकर आया स्कूल से मेरे लिए मदर्स डे का कार्ड बनाकर, अच्छा लग रहा था। सारे बच्चों को मैम ने बनवाया है तो इसलिए वो लेकर आया था। तो फ्रूट को मैं सोची कि चलो कट करके रख देती हूँ क्योंकि सुबह में टाइम नहीं मिलेगा और मैं एक ही बार में सब कट करके रखूँगी और जो भी थोड़ा बहुत Husband को दूंगी बाकी रख दूँगी, क्योंकि निज़ार को ऑल टाइम कुछ ना कुछ खाने का बहुत ज़्यादा। तो फिर अभी तो फ्रूट्स वगैरह फ्रिज में पड़ा हो ना, फिर काट करके दो, तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि सबको कट करके रख देती हूँ, जिसको जब भी मन करेगा तो फ्रिज से निकाल करके खा लेंगे। तो ये मिलन लेकर आई थी, वाटर मिलन लेकर आई और पपाया लेकर आई और मैंगो नहीं ली थी क्योंकि मैं बोली चलो इतना काफ़ी है, तो इसलिए ये सब कट करके मैं फ्रिज में रख दूँगी तो ये मेरे लिए अच्छा हो जाएगा, आसान हो जाएगा। तो ये पिछले वीक तो कब लेकर आई थी मैं पपाया और इतना ख़राब निकला था, पूरा ही निकल गया था और ऊपर से मैं हाफ़ के जी लेकर आई थी, इसलिए इस बार मैं मैं डरी हुई थी कि कहीं ख़राब ना निकल जाए, क्योंकि वो लोग ना रैपिंग करके देते और उस पर कुछ समझ नहीं आता, देखने में अच्छा लगता है और जब उसको छू कर देखो ना, जब खाने की बारी आए तो हार्ड हार्ड शेप का, और ऊपर से एक्सपेंसिव भी, ऐसा नहीं कि सस्ता दे रही, ऑफर में लगा रखे हैं। और जब मैं बोली शॉप में जाकर तो कह रहे लेकर आते हो बताओ, मैं फ्रूट कटा हुआ लेकर आती वापस करने के लिए, आप मान जाओगे कि मेरे ही शॉप का क्या सबूत है, फिर यही हो जाएगा। इसीलिए फिर तो बिल वगैरह भी मैं फेंक ही दी थी क्योंकि फ्रूट वगैरह तो नहीं मैं एक्सचेंज करती हूँ। हाँ, वो दूसरी चीज़ एक्सचेंज कर लेती हूँ, ये सब नहीं करती हूँ। इसलिए मैं ना ये छोटी वाली बाउल में Husband ke liye और बाकी ये रख रही हूँ क्योंकि बच्चे या फिर मैं भी किसी टाइम जब भी मन करेगा तभी खा लूँगी। तो ये मैं अच्छा भी कर रही हूँ। और दूसरी बात कि कुछ शेक वगैरह भी सोची कि बना कर रख देती हूँ, फिर सोची कि नहीं चलो सुबह बनाऊंगी, क्योंकि सुबह बनाऊंगी ना तो वो थोड़ा फ्रेश होगा, अभी बना के रख दूंगी क्योंकि जो फ्रूट का तो कोई मसला नहीं है, पर जूस का तो है कि चलो बना करके रख देती हूँ। तो मुझे dry fruit का बनाना था और उसको मैंगो के साथ बनाने में ज़्यादा बेहतर होगा, पर मैंगो था नहीं तो मैं सोची कि चलो मैं मिलन के साथ ही बना लेती हूँ। ये निज़ार का मैं सुबह लंच बॉक्स दी, ये मैं रात में सारा पैकिंग करके रख दी और ये सुबह का है। तो सुबह में ये निज़ार का लंच बॉक्स, जिसके साथ उसको फ्रूट्स दी और ब्रेड है, क्रीम ब्रेड है और कस्टर्ड है और बिस्किट दी थी। तो ये सब चीज़ क्योंकि ये लॉन्ग टाइम होता है ना, तो टू टाइम्स होता है लंच बच्चों का, तो फ्रूट तो लाजमी होना ही होना है और फिर इतना दे दो कि ताकि दोनों टाइम बच्चे खा लें आराम से। तो ये सुबह का टाइम, तो सुबह के टाइम में बस सबसे पहले तो निज़ार को जगाना है, फिर मैं अंडा बॉयल करने के लिए रखती हूँ, फिर कॉफ़ी बनाने के लिए। इधर मैं रात में ही कीमा आलू बना ली थी क्योंकि ग्यारह बजे रात तक मैं खाना वगैरह बना करके फ़ारिग हो जाती हूँ। तो मैं बोली कि सुबह सुबह फिर लेट हो जाएगा, तो ये मैं अभी सुबह में इसको सिर्फ थोड़ा गर्म कर रही थी। तो रोटी नहीं बनाई फ़िलहाल, मेरा रोटी बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं है, क्योंकि रोटी जितना बनाती हूँ ना पूरा किचन मैसी हो जाता है, बहुत ज़्यादा। इधर देखो आटा ही आटा, आटा ही आटा, मुझे घबराहट होने लगता, इसलिए फ़िलहाल मेरा मन ही नहीं था। तो Husband को सिर्फ कीमा ही दे दी, निज़ार का बैग रेडी और Husband का रेडी। और इसका मैं बनाऊँगी जूस, जिसको रात में मैं इसको खोलने के लिए डाल दी थी पानी में। तो ये है काजू बादाम खजूर है और पम्पकिन सीड है और अंजीर है। और इसमें मैं दूध नहीं डालूँगी क्योंकि दूध चाहे Husband हो चाहे बच्चे, इन लोगों को सुबह में दूध अगर पी लेंगे तो डाइजेस्ट प्रॉपर नहीं होता, पेट ख़राब ही हो जाता। तो इसलिए उस जगह पे दही, दही ज़्यादा ही बेस्ट होगा गर्मी के लिए, तो इसलिए मैं इसको दही और इसमें मिलन डालूँगी, इसका एक बना दूँगी एक अच्छी सी स्मूथ सी शेक। और इसमें आइस भी डालूँगी क्योंकि थोड़ा ठंडा भी ज़रूरी है, नहीं ठंडा रहेगा तो अच्छा भी नहीं लगेगा। और इसमें चीनी भी ऑप्शनल मैं डाली, सोच रही हूँ डालूँ या नहीं डालूँ, फिर भी डाल दी। Husband कह रहे चीनी डालो, चीनी नहीं डालोगे तो अच्छा नहीं लगेगा। मैं बोले कि चीनी सही नहीं है खाना। बोल रहे कि हम मैं इतना मीठा नहीं खाता ना, बहुत कम खाते हैं, बहुत बहुत तो बहुत कम। तो बोले मुझे दे दो चीनी, मुझे कोई नुकसान <laughs> नहीं करेगा। तो मैंने ठीक है। तो बस उनका ये फ्रूट है, ये ऑरेंज वाली जो देख रहे हैं ना वो है ग्लूकोज पाउडर का, मतलब कि मैं उसमें पानी में डाल दी थी, तो वो सारा रेडी करके मैं बॉक्स में दे दी Husband को, इसलिए कि वो आराम से कार में रखे रहेंगे ना तो वो फिर गर्म नहीं होगा। तो इसलिए ये बॉक्स लेकर आए थे, क्योंकि इस, ऐसे लेकर के जाओ तो फिर तो सब खराब हो जाता गर्मी में। और निज़ार ये ड्रेस पहन करके देखिए क्यूट लग रहा है ना, मुझे लग रहा है ये बड़ा होने के बजाय छोटा हो गया। और ये देखे एवरी डे ये यही काम करता है, बैग को यूं खींचे खींचे लेके चला जाएगा और बॉटल को गिरा देगा। रोज का इसका यही काम है। जब मैं लेके जाती हूँ तो ठीक है, ये लेकर जाएगा पता ही नहीं चलता है कि इसको मैं बस बैग में ट्रॉली लगा है उसे घसीटते हुए लेके चले जाना है। तो मैं बोली निज़ार तुम कार्टून लग रहे हो देखने में। <laughs> निज़ार निज़ार शुरू शुरू तो बोल रहा था नहीं मम्मी मुझे ये ड्रेस पसंद है, मुझे नहीं पहनना, क्योंकि शुरू से ये ना ये फुल पैंट पहन के ही जा रहा था। के जी वन में हाफ पैंट था, वो भी समर में, और मैक्सिमम फुल पैंट है, तो इसलिए इसको अच्छा नहीं लग रहा था। फिर भी अपने क्लास में सारे बच्चे को देखा तो ये भी चलो खुश हो गया कि नहीं सारे बच्चे तो यही पहन रहे हैं, तो चलो बच्चे तो बच्चे होते हैं ना, माइंड सेट हो गया कि नहीं है यही है। बस हम सुबह सुबह आकर इधर वेट कर रहे थे और बस आ गई, बस पाँच मिनट ही वेट करते, कभी तीन मिनट कभी पाँच मिनट, उससे ज़्यादा नहीं। और निज़ार के मतलब निज़ार स्कूल जा चुके हैं। अब मेरी morning routine स्टार्ट होती है, मतलब खुद की। अब अपने लिए सुबह सुबह उठ के तो पहले मतलब निज़ार के लिए, फिर Husband के लिए, ये दोनों के लिए करना पड़ता है, दोनों का लंच नाश्ता, मतलब एग बॉयल करना है, फिर Husband को कॉफ़ी बना के देना है। निज़ार आजकल बिल्कुल भी चाय फरी बिस्किट सब कुछ बिल्कुल नहीं खाना चाहता है, वो उसे समझ आ गई है कि ये सब खाना सही नहीं है। तो निज़ार नहीं कहता कि नहीं मम्मी मुझे चाय नहीं दे। तो वो एवरीडे मैं बच्चों को दे रही हूँ।
अ, निसार का तो बस कहना ही नहीं, वो तो कुछ भी नहीं खाना ही नहीं चाहता है, बस स्कूल में दे दे मैं खा लूँगा, उसका बस एक ही कहना। निज़ार सुबह एक अंडा और एक बनाना, आज तो निज़ार बनाना खाया भी नहीं, उसे चिप्स खाना था। मैं बोली सुबह सुबह चिप्स खाओगे, ये कौन सी बात है। तो फिर चिप्स भी तो नहीं खाया, पर वो एक अंडा बॉयल किया हुआ खा खा कर और बाकी लंच लेकर के चला गया। तो बस निज़ार का तो हो चुका था, इस मतलब इस निज़ार जा चुके, फिर Husband का भी सारा पैकिंग हो गया, वो कार अपना लेकर आए थे क्योंकि दूर में पार्किंग लगी थी, फिर वो लेकर आए। तो फिर वो फिर वो गया। उसके बाद फिर मैं रूम में आकर फेस वॉश करने के बाद, ब्रश करने के बाद अपनी morning routine को फॉलो कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं लगाई हूँ नियासिनामाइड। काफ़ी दिनों से मेरा ये छूटा हुआ था क्योंकि मेरा ये ख़त्म हो गया था। अभी मैं फ़िलहाल मंगाई हूँ इंडिया से, तो अब मैं फिर से शुरू कर दी। जब मैं नहीं लगाती हूँ ना फेस, तो मुझे अपना फेस ही बहुत मतलब हल्का-हल्का सा लगता है ना कि पिंपल्स आ गया, और जब मैं यूज़ करती हूँ तब तो ठीक है। तो ये मैं हमेशा मैं यूज़ करती हूँ। और ये नाइट रूटीन मैं अभी नया स्टार्ट की हूँ और डे रूटीन मेरा शुरू से ही है। और अगर कोई भी कुछ नहीं लगाता ना, देखिए जैसे सबसे पहले मैं क्लींजर करती हूँ और उसके बाद टोनर तो नहीं यूज़ करती अभी फ़िलहाल तो नहीं है। और जो भी सीरम लगाना चाहते हैं, जैसे मैं लगाती हूँ नियासिनामाइड और उसके बाद अल्फ़ा आर्बुटिन लगा रही हूँ क्योंकि बहुत सारा पिंपल्स का भी दाग वगैरह है तो वो उसको इसका काम करता है, इसलिए मैं ये दो रूटीन को अभी नया स्टार्ट की हूँ। नियासिनामाइड मैं शुरू से लगाती हूँ और विटामिन सी, फिलहाल अभी विटामिन सी को छोड़ के नियासिनामाइड लगा रही हूँ। अब अभी नया ऐड की हूँ ये अल्फ़ा आर्बुटिन टू परसेंट। तो सारा मैं इसी का ही मंगवाई हूँ minimalist का, तो मुझे अच्छा लगता है इसका और ये अच्छी रीजनेबल प्राइस में मिलती है। अगर इससे अच्छी में मतलब है तो ऑर्डिनरी का, तो ऑर्डिनरी थोड़ा महंगा है इससे, तो बेटर यही है कि अच्छा है ये। तो इसलिए सुबह-सुबह और इसको लगाने के बाद इतना अच्छा फ़ील होता है ना, मतलब स्किन को आपको खुद को खुद ब खुद फ़ील होता है कि हाँ टच करे, इतना अच्छा फ़ील होता है। और जब क्योंकि हैबिट हो गई ना, अगर नहीं लगाती हूँ ना तो मुझे अच्छा ही नहीं लगना, खुद ब कुछ भी मतलब अपने आप में ही देखने आईना तो छोड़ दे कि हाँ मैं आईना देख रही हूँ तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा, खुद में फ़ील ही नहीं स्किन छूने में या फिर अपने आप में अच्छा ही फ़ील नहीं होता। तो ये बात है, तो मुझे हैबिट हो गई है और इसलिए तो फिर मैं लगाती हूँ, शुरू से लगाती हूँ। Husband भी नहीं कभी मना करते हैं कि हाँ नहीं ये सब नहीं लगाओ, लगाना चाहिए, खुद को भी टाइम देना चाहिए। फुल टाइम मतलब बच्चे, Husband, घर ये सब में लगे रहते हैं और खुद को टाइम नहीं देंगे तो ये तो खुद के साथ नाइंसाफ़ी है। और मैक्सिमम मतलब कि लोग ऐसे ही करते हैं, पहले के लोग और ज़्यादा, अब तो उम, सारे लोग अब थोड़ा जागरूक हो गए हैं। अब उम, लोग मतलब अपने आप पे भी अब ध्यान देती हैं, हाउसवाइफ भी। चलो जो वर्क करती हैं बाहर तो वो तो मजबूरी उनकी ना भी करेंगी तो नहीं चलेगा, उनको करना ही करना है। तो वही कह रही हूँ कि अब थोड़ा-थोड़ा लोग करने लगे हैं। अगर कोई ना जैसे कि कोई चाहता है कि नहीं मैं इतना पैसा नहीं खर्च करूँगी या फिर मेरे पास टाइम नहीं है, तो लाइफ में ना 2 चीज़ ज़रूर लगाया करें। मतलब कि मॉर्निंग में, चाहे आप घर से बाहर निकले या घर में ये ना निकलें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मॉइस्चराइज़र और सन क्रीम अपने रूटीन में एकदम दम लाज़मी ही रखें। अगर नहीं रखेंगे ना तो फिर स्किन पूरा ही ख़राब हो जाता है। फिर आप लाख उस पर इतना अच्छा-अच्छा मेकअप भी कर लेना, फिर वो स्किन पे वो शाइनिंग वो लुक नहीं आता है। तो फिर हम अपने रो एवरीडे रूटीन में आ, मतलब कि अपनी स्किन को केयर ना करें और जब कहीं शादी पार्टी कहीं घूमने जाना है या फिर कभी किसी फ्रेंड के घर जाना है तो फिर इतना मेकअप चपोतना पड़ेगा, फिर इतना मेकअप लगाना पड़ेगा, फिर भी वो लुक नहीं आएगा, तो फिर फ़ायदा नहीं ना। <laughs> इतना मेकअप करने की ज़रूरत ही नहीं, मैं अगर रोज़ रूटीन के हिसाब से अपने फेस को अपना ख्याल रखें, ध्यान दें, तो ये बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं पहले तो मैं नहीं लगाती थी मगर अभी तीन तीन चार साल से मैं इस चीज़ ये सब चीज़ को फॉलो कर रही हूँ। तो मैं बहुत ही कुछ लगाऊँ ना लगाऊँ, अगर कभी कुछ ख़त्म हो जाता है तो कभी कोई इंडिया से नहीं आने वाला तो यहीं से मैं मंगा लेती हूँ, Dubai में भी मिलता है, बस ये है कि डबल प्राइस में Dubai में मिलता है। तो सन क्रीम और मॉइस्चराइज़र तो लाज़मी मेरा होता है, और हाँ एक्स्ट्रा है तो सीरम। तो ये मेरा मॉर्निंग का रूटीन का सीरम था और मैं नाइट का भी आप लोग से शेयर करूँगा। ये है लिप बाम, तो लिप बाम भी minimalist का ही है, ये भी बहुत अच्छी है, आपका लिप टैंक को रिमूव करता है, इसके भी वर्किंग बहुत अच्छी है। अ, तो ये थी हमारी आज की vlog. तो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और अपना भी ख्याल रखें, मतलब स्किन केयर का। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।
Bye bye.